तो इसमें जो फर्स्ट एग्जाम्पल है वो देखिएगा कि क्या है। एक अपने पास आर है, आर क्या होगा, एक सेट ऑफ रियल नंबर होगा जो कि डिफाइन है, एक रियल फंक्शन है जिसमें एफ है जो कि आर से आर है बाई, देखो यहाँ से फंक्शन अपने को गिवन है f of x equal to x plus का टेन। तो इसने क्या बोला है कि sketch the graph of this function, यानी इस ग्राफ जो भी अपने को फंक्शन दिया उसका क्या बनाना है, अपने को ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो देखिएगा कि क्या है यहाँ पे सॉल्यूशन में। सॉल्यूशन में पहले तो ये देखिएगा कि अपने को एक फंक्शन दिया और उसका पूरा हमें डिफाइन कहाँ पे डिफाइन है वो भी दिया हुआ है। देखते हैं भाई क्या है। तो यहाँ से देखो एक तो फंक्शन अपने को गिवन है भाई कहाँ से, आर से आर के ऊपर फंक्शन डिफाइन है, और यहाँ से देखो कि एफ ऑफ एक्स है उसमें क्या है, एक्स प्लस का टेन है, ठीक है, ये फंक्शन है। अब क्या करना है, इसको हमें ड्रॉ करना है। तो ड्रॉ वही करेंगे जैसे हम टेंथ क्लास में करते हैं कि दो लाइन का कैसे हम वहाँ पे इंटरसेक्शन कराते थे, उनका ग्राफ कैसे ड्रॉ करते थे, है ना, वही यहाँ पे काम करने वाले। अब हमें पता है कि फंक्शन है वो क्या होता है, एक मशीन की तरह काम करता है। यदि हम इसमें क्या देंगे, इनपुट देंगे तो वो हमें क्या देगा, आउटपुट देगा। ये बात यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो जैसे जैसे वैल्यू पुट करते जाएंगे, देखिएगा कि एक्स के ऊपर पहले हम पॉजिटिव वैल्यूज देते हैं, एक्स इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से वाई की एक्स की जगह ये रखोगे तो कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। एक्स इक्वल टू वन रखो तो क्या आएगा आपका, y इक्वल टू क्या आएगा, वन प्लस का टेन, तो यहाँ पे कितना आया इक्वल टू इलेवन, और यहाँ से x इक्वल टू टू आया, वन प्लस का यहाँ पे टू आया तो ten, two plus two plus ten equal to twelve, ठीक है। और यहाँ से देखिएगा कि x इक्वल टू थ्री आया तो y इक्वल टू कितना आएगा, थ्री प्लस का ये, और, और भी वैल्यू देखिएगा कि ये आ गया थर्टीन तक, और आगे वैल्यू रखोगे तो और भी ज़्यादा आती जाएंगी, ठीक है। तो अब हम क्या कर रहे हैं देखिएगा अब यहाँ से, तो इसके बाद में यदि आप देखो यहाँ पे कुछ नेगेटिव वैल्यूज भी रख सकते हो भाई, कैसे, क्योंकि यहाँ पे आर में है तो आर में तो सारे ही आते हैं ना, नेगेटिव इंटीजर डेसिमल सब कुछ आता है, ठीक है। हम ज़्यादातर फोकस इंटीजर्स पे कर रहे हैं क्योंकि उसी में सब कुछ है, क्योंकि वहाँ से ग्राफ अपने आप ही ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अब देखो एक्स, एक्स की वैल्यू माइनस वन लो तो y की वैल्यू वन प्लस का टेन इक्वल टू क्या आएगा नाइन, और यहाँ से x इक्वल टू माइनस का टू था तो यहाँ से y इक्वल टू माइनस का टू प्लस का टेन इक्वल टू एट है, और यहाँ से x इक्वल टू माइनस का टेन इक्वल टू क्या है, माइनस का ten plus equal to minus का सेवन, ठीक है, इस तरीके से आ रहा है। और यदि आप x इक्वल टू क्या रखोगे भाई, यदि x इक्वल टू माइनस का टेन रखोगे यहाँ पे तो आपके लिए देखेगा कि y माइनस का टेन प्लस का इक्वल टू कितना आ जाएगा भाई, यहाँ पर जीरो। तो इस तरीके से आप कहाँ नेगेटिव में भी कहाँ तक जा सकते हो, माइनस इनफाइनाइट, पॉजिटिव में भी कहाँ तक जा सकते हो, प्लस इनफाइनाइट तक। यहाँ तक हमने देखिएगा कि इस फंक्शन में वैल्यूज रखी है x की, नेगेटिव वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू। अब देखिएगा कि उनके करस्पॉन्डिंग हम क्या करेंगे, इनका ग्राफ ड्रॉ करेंगे, देखते हैं ठीक है। अब देखिएगा नेक्स्ट पेज में इसका ग्राफ ये है, ठीक है, यहाँ पे। तो यहाँ से देखिएगा कि आपके लिए कि हम क्या कर रहे हैं कि जो पॉइंट्स हमने लिए थे, यहाँ पे जीरो लिया था आपका, यहाँ पे हमने वन लिया था, यहाँ पे टू लिया था, यहाँ पे थ्री और यहाँ पे फोर, ठीक है। आगे तक ऐसे चलते जाएंगे, इतना कोई यहाँ पे ये आया, यहाँ पे माइनस, फिर यहाँ पे माइनस का टू, इनके बीच में गैप बहुत ज़्यादा हो गया, माइनस एक, माइनस का टू, माइनस थ्री, आगे आगे कहीं ना कहीं माइनस का टेन है, ठीक है, और यहाँ पे माइनस का फोर है, इस तरीके से आगे तक चल रहा है। फिर यहाँ पे माइनस का फाइव, माइनस का सिक्स, माइनस का सेवन, माइनस का एट, माइनस का टेन, ये है यहाँ तक, ठीक है। अब देखिएगा कि हमने जो वैल्यू रखी थी जीरो पे, जीरो पे हमने रखा था टेन, क्योंकि यहाँ पे जो अपना जीरो आया था उस टाइम पे अपने पास देखो y की वैल्यू क्या आई थी, टेन आई थी, ठीक है। फिर यहाँ पे आपने जैसे टू रखा तो इससे थोड़ा सा ऊपर देखिए यहाँ पे टेन था तो यहाँ पे कितना है, टेन में वन एड होगा तो इलेवन। तो यहाँ पे देखिएगा कि वन के क्रॉसपॉन्डिंग इधर से और इधर से वन के क्रॉसपॉन्डिंग पॉइंट ये मिलेगा। फिर टू, टू रखते ही यहाँ पे आपके लिए क्या आएगा, ट्वेल्व है, तो टू पे ट्वेल्व है, इस तरीके से यहाँ पे एक ग्राफ बना, ठीक है। ये ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। थ्री पे जाओगे तो थ्री के क्रॉसपॉन्डिंग देखिएगा कि पॉइंट कहाँ पे है आपके लिए ये, तो इस तरीके से यहाँ पे पॉइंट ड्रॉ हुआ, ठीक है। अब यहाँ से देखो वन, अब माइनस वन पे जैसे आओगे उससे थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा आपको नाइन, ठीक है, और नाइन आएगा तो देखिए माइनस वन और ये नाइन। फिर टू आओगे तो थोड़ा सा इससे नीचे एट पे आना पड़ेगा। फिर आपको जैसे जैसे यहाँ पे यहाँ पे थ्री रखोगे तो आपके लिए किसके ऊपर आना पड़ेगा, माइनस की, यानी कि सेवन पे आना पड़ेगा। और एक जगह आपको देखिएगा कि इतनी वैल्यू में थोड़ा सा डेंस, ठीक है, यहाँ पे देखो ऐसे ऐसे करते करते आपको कहीं ना कहीं टेन मिलेगा और टेन के ऊपर यहाँ पे क्या मिलेगी आपकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। ये और यहाँ पे आगे तक वैल्यू ऐसे चल रही है, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिएगा कि अब इनके बीच में हम लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, जो पॉइंट्स हमने लिए हैं उनमें हम क्या करते हैं, लाइन ड्रॉ करो। तो यहाँ से चल ली अपनी लाइन और ये देखो यहाँ पे टेन पे, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। तो ये एक लाइन का जो ग्राफ है वो बना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ट्वेल्व पे थोड़ा सा इनका जो गैप है वो कम कर दो, यहाँ पे वन और यहाँ पे टू, फिर यहाँ पे थ्री, फिर यहाँ पे फोर। तो वन पे टू के करस्पॉन्डिंग, इस पे टू, इलेवन पे टेन, वन पे इलेवन आया, फिर यहाँ पे टू पे कितना आएगा भाई ट्वेल्व, तो टू को यहीं पे ले लो भाई ट्वेल्व। तो यहाँ से देखोगे तो आपको अपने आप ही दिखेगा, देखो ये यहाँ से यहाँ पे पॉइंट था, फिर यहाँ से ये ट्वेल्व है, इस तरीके से। तो यहाँ पे पॉइंट आएगा, फिर यहाँ पे क्या आएगा थ्री, फिर ये, फिर इसका मतलब यहाँ से यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको थर्टीन मिलेगा। इस तरीके से पॉइंट मिलेंगे यहाँ पे अपने को। और इसी प्रकार यहाँ पे भी, क्योंकि हम एग्जैक्ट पूरा ग्राफ तो ड्रॉ कर नहीं रहे हैं, एक अजम्पशन कर रहे हैं, ठीक है, तो वो वैल्यूज़ थोड़ी क्या हो सकती है आगे पीछे हो सकती है, इसलिए ये इतना बड़ा दिक्कत। और यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे देखिएगा कि ये और थ्री के ऊपर ये, तो यहाँ से कितना आएगा, यहाँ पे देखो यहाँ पे टेन था तो यहाँ पे नाइन है, फिर यहाँ पे कितना है एट है, फिर यहाँ पे कितना है सेवन है। कहीं ना कहीं देखो टेन है तो टेन पे एक्स की वैल्यू कितनी है भाई, यहाँ पे माइनस का टेन है तो यहाँ पे जीरो है। तो इस तरीके से देखो इस लाइन की क्या बनेगी, ये ग्राफ बनेगा, जिसमें ये क्या आपका एक्स एक्सिस है, यह आपका क्या है भाई वाई एक्सिस है, ठीक है, और ये वाई डैश है, ये एक्स एक्सिस है, और ये माइनस इनफाइनाइट तक जाना है इधर, और इधर प्लस इनफाइनाइट तक जाना है। तो इस तरीके से इस लाइन का क्या बनेगा, ये इसका स्केच तैयार हो गया है भाई। ये क्या है टू एक्स, एक्स प्लस का टेन है ना यहाँ पे, ये एक्स प्लस का टेन है इस तरीके से। तो ठीक है, यहाँ पे ये आपका ओरिजिन है, इस तरीके से हमने इसका ग्राफ ड्रॉ किया है। और इसमें देखो ये स्केच बनने को बोला है, यहाँ पे रेंज और डोमेन के बारे में कुछ नहीं बोला है, लेकिन हम बता ही देते हैं। देखो ये देखो इसकी हाइट कितनी है भाई, ग्राफ ऐसे भी जा रहा है, इसका मतलब यहाँ पे रेंज क्या होगी, इसकी रेंज भी क्या होगी माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, और डोमेन भी क्या होगा यहाँ पे माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, क्योंकि ऐसे जाएंगे लेंथ ऑफ एक्स एक्सिस कितनी है भाई माइनस इनफाइनाइट से एक्स प्लस इनफाइनाइट है, और ये देखो वाई से वाई डैश पे।